जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंडियन आर्मी के एग्जाम में आ चुके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन अच्छे और सिलेक्टेड लेवल का है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अब आपको दोस्तों डेली पीडीएफ मिलेगी। आज मैं इस वीडियो को करा रहा हूं तो आपको इस वीडियो के एक घंटे के बाद में इस पीडीएफ के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram Channel से, ठीक है। तो हैंड टू हैंड मैं आपको पीडीएफ भी दोस्तों विद आंसर की प्रोवाइड कराता रहूँगा, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चैनल के साथ में जुड़े रहें और अपनी मेहनत से पढ़ाई करते रहें। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, who among the following built the Sanchi stupa. निम्नलिखित में से किसने सांची के स्तूप का निर्माण किया? ऑप्शंस हैं अशोका, बुद्धा, कनिष्क और अकबर। तो क्वेश्चन नंबर वन का दोस्तों सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए अशोक, ठीक है। सांची के स्तूप का निर्माण किसने किया था? राजा अशोक ने, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number two. Question number two है दोस्तों, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? Who is called Napoleon of India? Options हैं समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, अशोक और बी आर अंबेडकर। तो क्वेश्चन नंबर टू का दोस्तों सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए समुद्रगुप्त, ठीक है। इंडिया का नेपाल नेपोलियन किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त के लिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका एकदम राइट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थ्री। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आज से हमने रीजनिंग की क्लास भी जो है वो स्टार्ट किए हैं। तो कल जो रीजनिंग की वीडियो आई थी दोस्तों वो आई थी रात को आठ बजे, लेकिन आज से दोस्तों आपको रीजनिंग की वीडियो दिन में दस बजे मिलेगी, ठीक है। डेली दिन में दस बजे रीजनिंग की वीडियो आएगी और डेली रात को आठ बजे आपको जीके और जीएस की वीडियो मिलेगी, जैसे आपको पहले मिलती थी। क्योंकि आपके एग्जाम अभी होने वाले हैं, बहुत नज़दीक हैं, इसलिए दोस्तों रीजनिंग और जीके जीएस हम एक साथ आपकी जो है वो तैयार कराएंगे, ठीक है। तो दस बजे रीजनिंग की वीडियो का टाइम है और रात को आठ बजे जीके और जीएस की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा पराजित हुआ था? ठीक है, ऑप्शन है आपके जहांगीर, अकबर, अहमद शाह अब्दाली और हुमायूं। तो दोस्तों पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी वो अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच हुई थी, जिसमें मराठाओं का जो है वो पराजित हुए थे। तो दोस्तों ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही होगा, क्योंकि लड़ाई किसके बीच में हुई थी? अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में। अगर मराठा हार गए तो बिल्कुल समझने वाली बात है कि जीता कौन? अहमद शाह अब्दाली। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा।
अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर। चार नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, the Himalaya is example of which mountain, यानी कि हिमालय पर्वत जो है वो किस का उदाहरण है। ठीक है, ऑप्शन है आपके ब्लॉक पर्वत का, प्राचीन पर्वत का, फोल्ड माउंटेन और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर का आपका जो सही आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन सी फोल्ड माउंटेन। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ऐसा नहीं सोचना कि सर कौन से क्वेश्चन करा रहे हैं। जो भी क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तभी मैं आपके लिए लेकर आता हूँ, बाकी फालतू के क्वेश्चन मैं आपको लेकर आता ही नहीं हूँ। ठीक है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को मॉर्निंग स्टार के नाम से जाना जाता है? Which of the following planets is known as morning star? Option है आपके मंगल, बृहस्पति, शुक्र और शनि। तो दोस्तों शुक्र, शुक्र के लिए मॉर्निंग स्टार के रूप में जो है वो जाना जाता है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, question number six, what is the number of chamber in the human heart? मानव हृदय के कक्षों की संख्या कितनी होती है? तो मानव हृदय के कक्षों की संख्या होती है दोस्तों कितनी? चार। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी चार। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। सात नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, where is thyroid gland found? Thyroid ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो थायराइड ग्रंथि जो होती है दोस्तों वो पाई जाती है हमारे गर्दन में, यानी कि गले में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। आठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? The Indian Institute of Science is located Delhi, Karnataka, Uttar Pradesh या फिर आंध्र प्रदेश में। तो दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कहाँ पर लोकेटेड है? बेंगलोर। और बेंगलोर कहाँ पर है? कर्नाटक की राजधानी है। तो क्वेश्चन नंबर एट का क्या आंसर हुआ सही? ऑप्शन बी कर्नाटक। ठीक है, अगर शहर का नाम दिया गया हो तो कर्नाटक टिक करना है, और राज्यों का नाम दिया, शहर का नाम दिया गया हो तो आपको बेंगलोर टिक करना है, और अगर राज्यों का नाम दिया गया तो कर्नाटक में है। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? ऑप्शन हैं पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश और Nepal. Which country share the longest boundary with India? ठीक है, तो ऐसा इनमें से कौन सा देश है जिसकी सबसे ज़्यादा सीमा भारत के साथ में शेयर होती है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी बांग्लादेश। दोस्तों बांग्लादेश नॉर्थ, ईस्ट और वेस्ट तीनों तरफ से जो है वो बांग्लादेश और भारत की सीमाएं एक दूसरे से साझा होती हैं। तो भारत के साथ में सबसे ज़्यादा कौन सी देश की सीमा जो है साझा होती है? बांग्लादेश की। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन।
Who was the first Indian to receive the Nobel Prize? Nobel पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शंस हैं मदर टेरेसा, हरगोविंद खुराना, रविंद्रनाथ टैगोर और अमर्त्य सेन। तो दोस्तों सबसे पहले भारत में किसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? रविंद्रनाथ टैगोर के लिए। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 11। Question number 11 है हमारा, Which of the following was responsible for the partition of Bengal? निम्न में से कौन बंगाल विभाजन का जिम्मेदार था? ऑप्शंस हैं Lord Mountbatten, Lord Curzon, Lord Hastings और लॉर्ड डलहौजी। तो दोस्तों बंगाल विभाजन का जो जिम्मेदार था वो कौन था? लॉर्ड कर्जन। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 12, Who was the first Muslim women ruler of Delhi? Delhi की पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी? तो दिल्ली की पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्तान। बहुत रिपीटेबल क्वेश्चन है, आपके क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 13, Khasi and Garo tribes mainly lives in. Khasi और गारो जनजाति मुख्य रूप से रहते हैं, कौन से राज्य में रहते हैं? मेघालय में। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है दोस्तों, How many members are nominated by the president in Rajya Sabha? Rajya Sabha में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? ऑप्शंस हैं 2, 10, 4 या फिर 12। तो दोस्तों राष्ट्रपति जो होता है वो राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, 12 सदस्य। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों ये question number 15, What is the retirement age of high court जजेस इन इंडिया? भारत में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो दोस्तों उच्च न्यायालय के यानी कि हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं, जजेस होते हैं, उनकी जो रिटायरमेंट की एज है वो है 62 ईयर्स, ठीक है। और यहाँ पर अगर दोस्तों उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जजों की अगर यहाँ पर रिटायरमेंट की एज पूछी जाए तो है फिफ्टी सॉरी सिक्सटी फाइव ईयर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हाई कोर्ट की पूछी है तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे 15 क्वेश्चन। इस क्वेश्चन पेपर की जो है वो आंसर की भी बिल्कुल रेडी की हुई है, आप देख सकते हैं ये इसकी आंसर की है, ठीक है। तो आप इस आंसर की के लिए हमारे Telegram Channel से अभी के अभी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जय हिंद बोलने से पहले आपको बता दूं कि डेली 10 बजे रीजनिंग की वीडियो चैनल पर अपलोड होगी, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक, ठीक है। तो रीजनिंग की वीडियो को डेली 10 बजे जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।